अगर आपको हॉरर कहानियाँ पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिए।
सुबह के सात बजे थे और कोई तो उस घर का दरवाज़ा खटखटा रहा था और उसी की वजह से अनिकेत की नींद टूट गई। अरे यार, ये कौन आ गया सुबह सुबह इस घर में? ऐसा सोचकर अनिकेत दरवाज़ा खोलने के लिए घर के बाहर चला गया और जब उसने घर का दरवाज़ा खोला तब उसके सामने बीराबा गांव के सरपंच विश्वासराव खड़े थे। विश्वासराव को देखकर अनिकेत उनसे बात करने लगा। अरे चाचा, आप इधर, और वो भी सुबह सुबह कैसे? चलिए अंदर चल के बात करते हैं। विश्वासराव बोले, रुको, मैं इस घर में बिल्कुल कदम नहीं रखूंगा। मुझे कल पता चला कि तुम वापस आ गए। मेरे एक आदमी ने तुम्हें यहाँ पर आते हुए देखा था, तो इसलिए मैं तुम्हें देखने के लिए चला आया था कि सब ठीक है या नहीं, क्योंकि यक्षिणी इस घर में कैद है। वो जिम्मेदारी सिर्फ तुम्हारी ही नहीं, ये जिम्मेदारी मेरी भी है, क्योंकि मैं इस गांव का सरपंच हूँ। इस पर अनिकेत ने कहा, आप मुझे देखने के लिए आ गए इसलिए शुक्रिया। और रही जिम्मेदारी की बात, उसका आप कोई भी टेंशन मत लो, वो मुझ पर छोड़ दो। अब मैं इसी घर में रहूँगा। इस पर विश्वासराव ने कहा, क्या वो यक्षिणी हमेशा हमेशा के लिए इसी कमरे में कैद रहेगी? क्या उसको मारने का कोई भी तरीका नहीं है? और तुम आखिर कब तक इस घर पर नजर रखते रहोगे? मेरी एक बात समझ लेना अनिकेत, इस यक्षिणी का मरना जरूरी है। अनिकेत बोला, हाँ चाचा, मुझे पता है। जब तक वो तांत्रिक बाबा उस यक्षिणी को ख़त्म करने का तरीका ढूंढ नहीं लेते तब तक वो यक्षिणी इसी कमरे में कैद रहेगी। इस पर विश्वासराव ने कहा, ठीक है अनिकेत, अपना ख्याल रखना, मैं यहाँ पर आता जाता रहूँगा। ऐसा कहकर विश्वासराव वहाँ से चले गए और अनिकेत भी अपने घर के अंदर आ गया। उसके बाद अनिकेत अपने आप में बात करने लगा, यार वैसे तो ये विश्वासराव चाचा ने सही कहा, ये यक्षिणी इसी कमरे में ऐसे कब तक कैद रहेगी और मैं ऐसे इसकी देखभाल कब तक करता रहूँगा। मुझे भी मेरी लाइफ में सेटल होना है, शादी करनी है और मेरे आगे भी बहुत सपने हैं और मैं ऐसे इस घर में कब तक रहूँगा। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा उस यक्षिणी को मारने के लिए। तांत्रिक बाबा से फिर से बात करनी ही होगी। ऐसा सोचकर अनिकेत फ्रेश होने के लिए चला गया और उसके बाद फ्रेश होकर अनिकेत अपने खुद के घर में जाने के लिए निकल गया। और उसके बाद शाम के सात बजे से पहले अनिकेत उस यक्षिणी के घर में वापस आ गया। उसके बाद वो पूरा घर घूमने लगा और घूमते घूमते उसे एक कमरा मिल गया, जिस कमरे में एक कंप्यूटर था। उस कमरे में जाकर अनिकेत सोचने लगा, अच्छा हुआ कंप्यूटर भी रूम में है, अब थोड़ा तो टाइम पास होगा इस भूतिया घर में रहकर। उसके बाद अनिकेत ने जैसे कंप्यूटर चलाना शुरू कर दिया, वैसे ही उसके सामने स्क्रीन पर कुछ लिखा हुआ आ गया। ऐसा लग रहा था कि ये किसी स्टोरी की स्क्रिप्ट हो। वो देखकर अनिकेत सोचने लगा, अरे वाह, ये तो कोई कहानी लगती है, चलो पढ़ लेता हूँ, देखा जाएगा क्या है। उसके बाद अनिकेत जब उस कहानी का टाइटल पढ़ता है तब उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि उस कहानी के टाइटल का नाम था यक्षिणी के इस घर में कैद होने की पहली रात। उसके बाद अनिकेत आगे कहानी पढ़ने लगा। वो कहानी कुछ ऐसी थी कि तांत्रिक बाबा और अनिकेत जाने के बाद उस घर में एक आदमी आया था जिसने बहुत सारी शराब पी रखी थी और वो गाना गुनगुनाते हुए उस घर के अंदर जा रहा था।
अरे अरे कोई घर में है क्या? अरे है कोई इस घर में? शायद कोई नहीं है। आज यहीं सो जाता हूँ। यार इस हालत में यार घर गया तो यार बीवी मार मार के हालत ख़राब कर देगी। अच्छा यही होगा कि यहीं सो जाता हूँ, सुबह चला जाऊँगा जब उतर जाएगी तो।
ऐसा कहकर वो आदमी उसी घर के अंदर सो गया और कुछ देर बाद उस घर में एक लड़की के रोने की आवाज़ गूंजने लगी और उसकी वजह से उस आदमी की नींद टूट गई। लेकिन उसके शराब का नशा बिल्कुल भी उतरा नहीं था, इसलिए वो उस रोने वाली लड़की के आवाज़ का पीछा करते करते आगे बढ़ रहा था।
अरे कौन है ये यार बेसुरी आवाज़ में रो रहा है? अरे कौन है ये बेसुरी लड़की रोए जा रही है? इधर आजा मेरे पास, ज़्यादा तकलीफ है तेरे को तो रोए जा रही है, सोने दे मुझे, मेरे पास आजा, खुश कर दूंगा।
उसके बाद वो आदमी उस कमरे के सामने आकर खड़ा हो गया जिस कमरे से उस लड़की की रोने की आवाज़ आ रही थी, और वो कमरा और किसी का नहीं बल्कि यक्षिणी का था और वो रोने की आवाज़ यक्षिणी की ही थी। उसके बाद वो आदमी बात करने लगा।
अरे क्यों रो रही है? तेरी सास मर गई क्या?
कौन है तू?
उसके बाद उस कमरे से आवाज़ आ गई, मैं यक्षिणी। ये बात सुनकर वो आदमी बहुत ज़्यादा खुश हो गया और खुशी से कहने लगा,
अच्छा तो तू है यक्षिणी, बहुत तेरे खूबसूरती के चर्चे सुने हैं मैंने। आजा, तेरी हवस मिटा ही देता हूँ आज।
ऐसा कहकर वो आदमी आगे बढ़ने लगा और उसके बाद वो जैसे ही दरवाजे के बहुत ज़्यादा करीब आ गया, वैसे ही उसको एक ज़ोरदार बिजली का झटका लग गया और उसको किसी अदृश्य शक्ति ने पीछे से खींच लिया, इसलिए वो तेज़ी से उस कमरे से दूर आ गया। उसके बाद उस आदमी का पूरा नशा उतर गया और वो अपने आप को उस घर में देखकर खुद से बात करने लगा।
मैं यहाँ कैसे आ गया? ये घर मुझे भूतिया लग रहा है, यहाँ से निकलना पड़ेगा वरना शायद मेरी जान को खतरा हो सकता है।
उसके बाद उस आदमी को फिर से एक बार यक्षिणी के रोने की आवाज़ आ जाती है। वो आवाज़ सुनकर वो आदमी बहुत ज़्यादा डर गया और उसके बाद वो आदमी वहाँ से निकल गया और कुछ देर बाद वो घर से बाहर जाने में भी कामयाब हो गया। उसके बाद ये कहानी ख़त्म हो गई। कंप्यूटर में कहानी पढ़कर अनिकेत सोचने लगा, ये ये कहानी टाइप किसने की होगी और ये कंप्यूटर भी बहुत ही ज़्यादा नया लग रहा है। कंप्यूटर तो क्या, इस घर की सभी चीज़ें एकदम नई लग रही है। क्या इस घर में यक्षिणी के अलावा कोई और भूत या फिर पिशाच है? तो ये किसने किया होगा? तो दोस्तों, यक्षिणी के इस भाग में मेरे साथ जिन्होंने वॉइस ओवर की है उनका नाम Deepak Vishwakarma है और उनका भी एक चैनल है। उस चैनल पर आपको बहुत सारी खतरनाक horror stories देखने के लिए मिल सकती है, जिस पर आपको थ्रिलर और सस्पेंस से भरपूर horror stories देखने के लिए मिल जाएंगी। आप एक बार उनके चैनल पर जाकर उनका चैनल चेक ज़रूर करना। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और नाम है डार्क लेजेंड horror stories.